राम्टेक भंड़ा रास्ते पर एक ट्रक साली रात नाले के चेम्बर में फसा रहा जिसका रहन समी नागरिकों को और वहन धारकों को समस्याए हुई पर किसी ने भी इस पर ध्यान तक नहीं दिया राम्टेक से भंड़ा रोड पर आए दिन वहन खड़े रहते हैं पर अब ऐसे गटना सामने आई है जिससे ना सिर्फ राम्टेक के नागरिकों को बलकि भंड़ा के नागरिकों को और राम्टेक भंड़ा हाईवे रोड से आवागमन करने वाले सभी वहन धारकों को की रात से जब एक ट्रॉक जिसका कर्मा कहें एमेच फोर जीरो बीजी चवालिस त्यातिस यह रास्ते के बाजू में बनी नाली के चेंबर पर चड़ गया और इतना ही नहीं बलकि यह ट्रॉक ओवरलोड था जिसमें पानसों के जगह 600 फिट गिट्टी भरी हुई थी जिसका कारण नाली का चेंबर फूट गया और ट्रक का पईया पूरी तरके से नाली में धस गया इतना ही नहीं बलकि यह ट्रॉक पूरी रात यहीं पर फसा रहा जिसकारण ना सरब गाव के नागरिकों को बलकि रास्ते से गुजरने वाले सभी नागरिकों को समस्याओं का सामना करना पड़ा जब केसरी उजला न्यूज ने मौदा तालुका के अरोली पुलीस थाना अंतरगर्द पुलीस वालों से इसके बारे में जानकारी के लिए पूछ ताज की तो पुलीस ने जानकारी ने से साफ इंकार कर दिया आए दिन इस रास्ते पर निजी बाहन खड़े दिखाई देते हैं मात्र यातायाद सुचारू करने के लिए ना तो कोई पुलीस कर्मिया होते है ना ही कोई ट्राफिक हवालदार यहाँ दिखाई देते है अब सवाल ये उठते है कि इस कारण किसी की जान हारी का नुकसाल होता है तो इसका जबाबदार और जिम्मेदार कौन होगा केसरी उजला नियूस के लिए मौदा अरोली से गवरी गणेश बोर करके रिपोर्ट